किसान मित्रों, आप सभी भाइयों का हमारे channel RK Goat Farm Chatra Jharkhand में स्वागत है। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले।
नमस्कार दोस्तों, आज हम बताएंगे कि आधार कार्ड से बकरी पालन के लिए कैसे लोन लिया जाता है। आज के समय में बकरी पालन का बहुत तेज क्रेज है, इसलिए सरकार की ओर से 10 लाख रुपए का लोन दिया जाता है और इस लोन से सबसे बढ़िया और अच्छी बात यह है कि आप 10 लाख रुपए का लोन लेंगे तो आपको 35% की सब्सिडी मिलेगी, यानी 10 लाख रुपए लोन पर आपको तीन, साढ़े तीन लाख रुपए की माफ़ी मिल जाएगी, यानी सब्सिडी दी जाएगी और यह लोन सिर्फ आधार कार्ड से दिया जाएगा। आज की इस वीडियो में यही चर्चा करेंगे कि आधार कार्ड से बकरी फार्मिंग के लिए लोन कैसे ले, ले सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जन समर्थक पोर्टल पे ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आपको आ जाना है, इस पर आना होगा। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि तेरह स्कीम दी गई है। इन तेरह स्कीम के अंतर्गत आप किसी एक का आवेदन कर सकते हैं। इसमें सबसे अच्छी बात थी, मैं बता देता हूं कि आप इसमें लोन की प्रक्रिया जो है यह पाँच छः कैटेगरी के अंदर बताई गई है। अगर कोई भी किसान एजुकेशन लोन लेना चाहता है तो वो भी ले सकता है, एजुकेशन लोन भी ले सकता है और एग्रीकल्चर लोन भी ले सकता है। आ, किसान क्रेडिट कार्ड के अंतर्गत केसीसी कार्ड के जरिए भी लोन ले सकता है और एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर लोन भी ले सकते हैं, जिसके अलग-अलग किसान जितने भी कृषि यंत्र होते हैं उन पर भी सब्सिडी के तौर पर लोन ले सकते हैं। इस लोन के अंतर्गत भी अन्य कई प्रकार के फायदे मिलते हैं। फायदा इस लिए दिए जाते हैं कि सरकार सभी किसान भाइयों के लिए, सभी किसान भाइयों के लिए उपलब्ध करवाती है। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या करना होगा। सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आना होगा और यहाँ पर रजिस्टर, रजिस्टर करवाना होगा। यहाँ पर आप अपने हिसाब से आप लैंग्वेज यूज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कर सकते हैं, हम हिंदी वाले हैं, हम हिंदी सेलेक्ट कर रहे हैं और हमारे चाहने वाले भी हिंदी भाषी अधिक हैं, तो भी हम लोग हिंदी ही सिलेक्ट कर लिए, ताकि आपको कोई प्रकार की फॉर्म अप्लाई करते, करने के लिए, आ, करने के लिए आपको दिक्कत और, आ, दिक्कत ना हो और आसानी से समझ में आ जाए कि आपको फॉर्म अप्लाई कैसे करना है।
तो सबसे पहले योजना पर क्लिक कीजिए। योजना पर क्लिक करेंगे। योजना पर क्लिक करने के बाद आजीविक आजीविका आजीविका के लिए लोन लेना है, यानी अपने जीवन में किसी भी प्रकार की योजना के शुरुआती करनी है तो सबसे पहले आजीविका के ऋण पर क्लिक करना होगा। यदि सभी योजना का अपडेट चाहिए तो आपको सभी योजना पर क्लिक करके और नीचे स्क्रॉल करके जब आपको पता दिया जाएगा कि आपको कौन कौन सा शिक्षा ऋण के लिए लोन आपको कौन कौन सी योजना है, पढ़ाई कहाँ से आपको करनी है और कौन कौन सी योग्यता रहे, रहेगी, इसकी पात्रता की जांच कर सकते हैं। यह सब चीज़ें छोड़ दे छोड़ देते हैं, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा और बड़ा भी हो जाएगा, फिर देख देखिएगा नहीं और बोर भी हो जाइएगा। आज हम सिर्फ और सिर्फ जो बात कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ यह समझना है कि जो हम हमें आधार कार्ड से प्रधानमंत्री जन समर्थन पोर्टल से वेबसाइट तौर पर व्यावसायिक तौर पर बकरी फार्मिंग के लिए लोन लेना है तो आप किस प्रकार से जांच करेंगे। तो सबसे पहले व्यवसायिक गतिविधियां ऋण क्लिक करेंगे। नया पेज पर आपको सामने ये चार विकल्प जो दिख रहे हैं, ये चार विकल्प मिल जाएंगे। अगर आप हद हथ करधा बुनकर के ऋण के लिए, उद्योग के लिए हाथ का हथ सिला संबंधित कोई रोजगार करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करके कोई कोई रोजगार करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करके मैनुअल सप्लाई के कर्मी क, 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 है तो इस पे आप क्लिक करेंगे। <clears throat> सड़क विक्रेता फेरी वाले की श्रेणी में है तो इस पे आप क्लिक करेंगे, <clears throat> क्लिक कर सकते हैं। यदि आपको इस तीनों कैटेगरी में से लोन नहीं है, अन्य प्रकार का लोन है तो हमें तो केवल बकरी फार्मिंग के लिए लो, लोन लेना है तो अन्य व्यवसायी लोन के विकल्प पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे कि इस पर हम क्लिक कर देते हैं, क्लिक करेंगे नया पेज खुल के और यह कुछ सवाल होते हैं, आप किस प्रकार की व्यवसाय की गतिविधियां कर रहे हैं उसका चयन करें। आप नया व्यवसाय कर रहे हैं तो <clears throat> नया व्यवसाय कर रहे हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। कक्षा आप आपने कक्षा आठ पास कर लिया है, उससे ज़्यादा पढ़े हैं तो हाँ हमने कक्षा आठ पास कर लिया। क्या आप कोई ईडीपी परीक्षण लिए हैं? नहीं, हमें कोई ईडीपी परीक्षण नहीं मिला है। अपने व्यवसाय की प्रक्रिया का चयन करें। उदाहरण उत्पादक, उत्पादन, व्यवसायिक सेवा, व्यापार, तो हम व्यवसायिक सेवा पे जाते हैं। आपका लिंग चुने, पुरुष महिला अन्य, तो हम पुरुष है तो पुरुष चुनेंगे। अपनी सामाजिक श्रेणी चुने, आम, अन्य पिछड़ी वर्ग, एस सी एस टी, अल्पसंख्यक, तो हम अन्य पिछड़ी वर्ग में आते हैं तो इसको हम क्लिक करेंगे। क्या आप भूतपूर्व सैनिक है या शरीर रूप से विकलांग है? नहीं, हम नहीं हैं, तो यहाँ पे हम ये क्लिक करेंगे। क्या आप पूर्वोत्तर क्षेत्र उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू और कश्मीर राज्य, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के लक्षद्वीप, पहाड़ी क्षेत्र, जन जनजातियों क्षेत्रों में से हैं, तो हम नहीं है तो नहीं क्लिक करेंगे। अपना शहर चुने, यानी कि अपना स्थान चुने, तो शहरी है कि ग्रामीण है, हम भाई ग्रामीण है तो हम ग्रामीण चुनेंगे। आवेदन लाभ लाभार्थी के प्रकार का चयन करें, तो हम एकल्प है यानी कि व्यक्तिगत है तो हम व्यक्तिगत चुनेंगे। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे अपने आ, कितना अनुमानित परियोजना लागत जो है, तो हम पहले यहाँ पे पांच लाख रुपए लिखते हैं, पांच लाख रुपए लिखते हैं। और अब यहाँ पे हम क्या कहते हैं, अब क्या पूछ रहा है, कृपया हमें यह राशि बताएं जो आप निवेश कर सकते हैं। तो भाई हमें कुछ ना कुछ तो लगाना होगा, तो उसमें हम यहाँ पे तीन लाख रुपए लिख देते हैं, तीन लाख रुपए। अब हम पात्रता का यह सब फिल करने के बाद आपको पात्रता की गणना करनी है, तो उस पर हम क्लिक करेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे जो pmegp के माध्यम से जो हमें साइट खुला है, तो इसमें क्या दिखा रहा है, तो pmegp के माध्यम से हमें ये दिखा रहा है कि आ, आ, आपको दो लाख की दी जा रही है योग्यता सब्सिडी जो है एक लाख पच्चीस हजार रुपये मिल रही है, और मासिक ईएमआई जो बनेगा दो, दो हजार तीस रुपया बनेगा और पंद्रह वर्ष के लिए दिया जा रहा है। ये चीजें हैं। और इसी में अगर नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे नीचे अगर आप आएंगे तो नीचे देखिए एक और वेबसाइट खुल गया है। तो इसके हिसाब से आपको जो श्रम की जो ब्याज जो हिस्सा जो लगने वाला है दो लाख रुपए के ऊपर, तो दस परसेंट लगने वाला है, चा, चार हजार दो सौ पचास रुपये लगने वाला है, पाँच साल के लिए दिया जा रहा है। और यदि आपको राशि बढ़ाना है तो आपको करना क्या होगा, तो मैं आपको फिर से आपको यहाँ पे पीछे आ जाना होगा। तो जैसे आप यहाँ पे आ जाएंगे तो फिर से आपको वही कार्य करना होगा, जैसे कि अन्य व्यक्तिगत लोन, तो ये हो गया। तो आपको क्या चयन करना है, नया फॉर्म, यहाँ पे आठवीं पास है तो हाँ जी हम पास है। क्या आप लिए ईडीपी से परीक्षण लिए हैं, तो नहीं लिए हैं। और क्या आप क्या करना चाहते हैं, वैवासायिक सेवा करना चाहते हैं, हम इसमें क्लिक करेंगे। आप अपना चयन करेंगे लिंक को, और सामाजिक श्रेणी कौन सा आ रहा है, तो हमारा अन्य पिछड़ी वर्ग आ रहा है। आप भूतपूर्व सैनिक है तो नहीं है। आप ये पहाड़ी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो नहीं करते हैं। आपका स्थान कौन सा है तो ग्रामीण है। और यहाँ पे आपको फिर से वही व्यक्तिगत आपको चयन करना है। अब यहाँ पे हम लोग लिखते हैं यानी कि 10 लाख रुपए, तो गिन लेते इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ हो गया, तो यहाँ पे हमने 10 लाख कर दिया। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, दस लाख रुपए हो गया। अब इसमें हम कितना इन्वेस्ट करेंगे, तो मात्र हम यहाँ पे 2 लाख रुपए इन्वेस्ट करेंगे। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख हो गया, तो इस एक जीरो हम हटा देते हैं, यानी कि हमारा जो पात्रता बना। अब यहाँ से फिर से हम पात्रता चेक करेंगे। जब हम पात्रता चेक करेंगे तो यदि हम यहाँ पे हम पहले इसको देख लेते हैं, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना पीएमएमवाई के माध्यम से, यानी कि प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, इसमें हमें जो दिया जा रहा है आठ लाख रुपए दिया जा रहा है। यानी कि आठ लाख रुपए जब हमें दिया जा रहा है तो इसमें हमारा है मासिक दस परसेंट का ब्याज दर लग रहा है। मासिक किस्त जो है, मासिक किस्त जो है सत्रह सत्रह हजार रुपये पर मंथ का ईएमआई आएगा और पांच साल के लिए दिया जा रहा है। इसमें आप दस लाख रुपए तक का अधिकतम ऋण ले सकते हैं, आप लोन ले सकते हैं। श्रम तीन खंडों में वर्गीकृत किया गया है। शिशु के लिए पचास लाख रुपए तक ले सकते हैं, किशोर के लिए पचास लाख से पांच लाख रुपए तक ले सकते हैं, तरुण पांच रुपए से लेकर दस लाख तक ले सकते हैं। तो ये इसका हो गया। और जिसकी हम लोग बात पीएमईजीपी यानी प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यालय के माध्यम से तो आठ लाख रुपए हमें मिल रहा है। तो आठ लाख रुपए में हमको जो सब्सिडी है दो लाख पचास हजार रुपया हमको यहाँ पे सब्सिडी मिल रहा है। और महीने का जो नौ परसेंट के ब्याज दर पे हमें जो राशि देना है, रिटर्न करना है, तो आठ हजार एक सौ दस रुपये और पंद्रह सालों के लिए हमें यहाँ पे दिया जा रहा है। तो ये ये आप समझ गए होंगे कि आप इस तरह करके आप ले सकते हैं। प्रधानमंत्री जन समर्थन पोर्टल के लिए अच्छी ये इस प्रकार का तरुण जो है ये अच्छी वेबसाइट जारी की गई है सरकार के तरफ से, जो आप सभी योजना का बारे में पूरी जानकारी अभी लेना होगा तो आपको यहाँ पे क्लिक करके आपको यहाँ पे सभी योजना पर क्लिक करना होगा। तो सभी योजना जिस प्रकार से भारत सरकार के भीतर शिक्षा पाने की कोशिश करने के लिए एन मान्यता प्राप्त स्थान जो पेशा उसके लिए भी आपको ले सकते हैं। पात्रता जांच करनी होगी, आपको सारा कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। तो इस तरह करके आप यहाँ पे आगे बढ़ेंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको यहाँ से लोन प्राप्त हो जाएगा हर तरह का। और अगर आपको कृषि के लिए लेना है तो यहाँ पे आपको चेक करेंगे, सर्जन के लिए लेना है, संरचना के लिए लेना है तो यहाँ पे चेक करेंगे, व्यवसायिक गतिविधियों को बढ़ाने के लिए लेना है तो यहाँ पे चेक करेंगे। इसी तरह आजीविका <coughs> ऋण यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो आप इस तरह देख सकते हैं। तो ये आप लोन यहाँ से अप्लाई करेंगे तो आसानी से आपको सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड के माध्यम से रजिस्ट्रेशन करना है, आसानी से मिल जाएगा। तो इस तरह करके जाके आप PMEGP के माध्यम से लोन प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों यह उम्मीद कर रहा हूं कि वीडियो के बताई गई जानकारी संपूर्ण तरीके से अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। यह जन समर्था पोर्टल पर आधार कार्ड से बकरी पालन का अन्य पशुपालन पर लोन आप ले सकते हैं। आपको कहीं से भी आ, समस्या का कोई भी आ, सम, आ, दिक्कत नहीं होने वाला है। ठीक है, इस तरह करके आप यहाँ पे अपना लैंग्वेज भी चेंज कर, कर सकते हैं और लैंग्वेज चेंज करके आप जिस लैंग्वेज में करना चाहें आप जाके यहाँ पे देख सकते हैं और रजिस्ट्रेशन करके लोन ले सकते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार की वीडियो मैं बनाता रहता हूँ और आपके सामने लाता रहता हूँ, तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ। और जिन भाइयों को मार्च में क्लास करना हो वो जो नंबर दिए गए हैं उस पर संपर्क करके आप क्लास भी कर सकते हैं। हमें हम सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड करते हैं। धन्यवाद। तो अपने वाणी को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय जोहार, वंदे मातरम। फिर मिलेंगे नए टॉपिक से नए वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।